आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, तो क्वेश्चन में हमसे कह रहा है bell jar experiment shows that. Option है sound can not travel through vacuum, sound can travel through gas, sound can travel through vacuum, velocity of sound is least in gases. तो bell jar experiment क्या है, आइए उसको देखते हैं। Bell jar experiment में हम, एक हम लोग bell jar लेते हैं और उसमें से नीचे एक वैक्यूम ट्यूब अटैच कर देते हैं, ठीक है, और इसको एक क्लोज लिड से पैक कर देते हैं। ऊपर से हम लोग क्या करते हैं, एक इलेक्ट्रिक बेल इसमें से सस्पेंड करते हैं और इसमें एयर की प्रेजेंस में हम लोग sound की इंटेंसिटी नोट करते हैं। Then हम लोग वैक्यूम को ऑन कर देते हैं और इसमें से सारी एयर बाहर चली जाती है। तब हम लोग इंटेंसिटी को नोट करते हैं। तो हम लोग ये पाते हैं, ऑब्जर्वेशन ये होता है कि I one जो होता है sound की इंटेंसिटी एयर के केस में ज़्यादा होती है और वैक्यूम के केस में क्या होती है, कम होती है, क्योंकि यहाँ पर परफेक्ट वैक्यूम नहीं क्रिएट हो सकता, तो थोड़ा बहुत तो आवाज़ आएगी। तो ये हम लोग इससे ऑब्जर्वेशन ये लिख सकते हैं कि sound require medium for its propagation and can not travel through a vacuum. Option check करेंगे तो ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। I hope this video will help you. Thanks for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।